दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अक्षय कुमार और सलमान खान की साल 2012 में रिलीज़ हुई फिल्मों के बारे में, और साथ ही साथ हम जानेंगे इन सभी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि साल 2012 में बॉलीवुड बॉक्स ऑफिस का किंग कौन बना था, अक्षय कुमार या सलमान खान। तो आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं अक्षय कुमार के बारे में। दोस्तों अगर बात करें बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार की, तो अक्षय कुमार ने साल 2012 में टोटल 5 फिल्में की, जिसमें अक्षय कुमार की oh my god, Joker, Housefull 2, Khiladi 786 और Rowdy rathore जैसे शानदार फिल्में शामिल थी। और अगर बात करें इन पांचों फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो इन पांचों फिल्मों ने लगभग 412 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था, जिसमें अक्षय कुमार की जोकर डिसास्टर हुई थी और इस फिल्म ने 22 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। खिलाड़ी 786 एवरेज हुई थी और इस फिल्म ने 70 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। Oh my god superhit साबित हुई थी और इस फिल्म ने 81 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। Housefull 2 सुपरहिट साबित हुई थी और इस फिल्म ने 106 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। Rowdy rathore ब्लॉकबस्टर हुई थी और इस फिल्म ने 133 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं बॉलीवुड के सुल्तान सलमान खान की। तो आपको बता दें कि साल 2012 में सलमान खान ने दो फिल्मों में काम किया था, जिसमें Ek tha tiger और Dabang 2 जैसी शानदार फिल्में शामिल थी और इन दोनों ही फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई की थी। Dabang 2 ब्लॉकबस्टर हुई थी और इस फिल्म ने 155 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और Ek tha tiger भी ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी और इस फिल्म ने 199 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और इन दोनों फिल्मों ने कुल मिलाकर 354 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। तो दोस्तों साल 2012 में अगर अक्षय कुमार और सलमान खान का कंपैरिजन करें तो कुछ भी कहना मुश्किल होगा कि इनमें से कौन बॉलीवुड बॉक्स ऑफिस पर किंग रहा था, क्योंकि अक्षय कुमार की 5 फिल्में हैं, 412 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन और सलमान खान की सिर्फ 2 फिल्में हैं, 354 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन। तो दोस्तों आप हमें कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि आपको इन दोनों अभिनेताओं में से कौन से अभिनेता ज़्यादा पसंद है। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ। Thank you.